हेलो फ्रेंड्स, मेरे channel easy way of learning में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे वर्कशीट नंबर फिफ्टी साइंस की अनुवांशिकता एवं जैव विकास के बारे में। चलिए, अनुवांशिकता होती क्या है? विभिन्न लक्षणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वंशागत होना, यानी कि माता पिता से कुछ लक्षण अपने बच्चों में ट्रांसफ़र होना, वो क्या कहलाता है? अनुवांशिकता कहलाता है। जनन प्रक्रम का सबसे महत्वपूर्ण परिणाम संतति के जीवों में, में समान डिजाइन अभिकल्पना का होना है। अनुवांशिकता नियम इस बात पर निर्धारण करता है कि जिनके द्वारा विभिन्न लक्षण पूर्ण विश्वसनीयता के साथ वंशागत होते हैं। अनुवांशिकता का मतलब क्या है कि जो हमारे पेरेंट्स है, जनन प्रक्रम में जो हो रहा है, उसमें जो उसके जीव यानी कि जिस बच्चों को वो जन्म दे रहे हैं, उनके अंदर उनके लक्षण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में क्या होंगे, ट्रांसफर होते जाएँगे। तो ये क्या कहलाती है, हमारी अनुवांशिकता कहलाती है। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। वंशागति लक्षण। शिशु में मानव के सभी आधारभूत लक्षण होते हैं, फिर भी ये पूर्ण रूप से अपने जनकों जैसे दिखाई नहीं पड़ता। ये मानव समष्टि में एक विभिन्न स्पष्ट दिखाई देती है। वंशागति लक्षण का मतलब क्या है कि जो कोई भी बच्चा होता है वो अपने माता पिता जैसे बिल्कुल दिखता है, यानी कि सभी लक्षण माता पिता जैसे होते हैं, लेकिन बिल्कुल भी वो अपने माता पिता जैसा नहीं दिखता, यानी कि उनके क्लोन जैसा जो होता है वो नहीं दिखता। तो यही क्या होता है, डिफरेंस होता है। इसी कारण से जो मानव है वो आगे चलते जा रहा है। स्वतंत्र एवं जुड़े कर्णपाली मानव समष्टि में पाए जाने वाले दो प्रतिवर्त है। देखिए, इस तरह से जो अनुवांशिकता होती है उसमें बहुत सारी चीजें जो होती है धीरे धीरे आगे बदलते जाती है। तो देखिए, दो चीज बताई गई है, क्या, स्वतंत्र तथा जुड़े कर्णपाली। जो कान के जो पट्टे होते हैं नीचे वाले, किसी किसी में जुड़े होते हैं, किसी किसी में नहीं जुड़े होते। ये दो तरह के क्या है, डिफरेंस है, दो तरह के समष्टि है जो कि हमारे हम इंसानों में पाई जाती है। ठीक है, जैसे किसी के बाल थोड़े काले होते हैं, किसी के बाल थोड़े ब्राउन से होते हैं, किसी की स्किन एकदम काली काली है, किसी की स्किन एकदम गोरी गोरी है। तो ये सब क्या है, ये सब क्या है, अंतर है। तो यही अंतर क्या है, अनुवांशिकता के जरिए माता पिता से बच्चों को मिलते हैं। अनुवांशिकता जनक किन्हें कहा गया है, ग्रेगर जॉन मेंडल। इनका सिंपल वैसे नाम इनका मेंडल यूज किया जाता है हर बार। तो ये 1822 से 1884 तक जिए थे। चलिए, तो उन्होंने क्या क्या खोज की थी इसके बारे में पढ़ते हैं। अनुवांशिकी पर अपने कार्य के लिए मटर के पौधे का चुनाव के कारण मेंडल ने क्या किया था, अनुवांशिकी के लिए उन्होंने मटर के पौधे का चुनाव किया था और उसने मत, उन्होंने मटर के ऊपर ही अपनी पूरी थीसिस लिखी थी। मेंडल ने मटर के पौधे पिसम सैटिवम के अनेक विप्रयासी विकल्पी लक्षणों का अध्ययन किया जो स्थूल रूप से दिखाई देते हैं। मेंडल ने मटर के पौधों का चयन निम्नलिखित गुणों के कारण किया। क्या है कि जो मेंडल है उन्होंने मटर के पौधे का इस्तेमाल किया। इसका देखो साइंटिफिक नेम जो है, वैज्ञानिक नाम क्या है, पिसम सैटिवम। इसमें अन्य विकल्पी लक्षण बहुत सारे थे। विकल्पी लक्षण कौन कौन से होते हैं ये देखिए यहाँ पर दिए हुए हैं।
कि मटर के पौधे में सात विप, विप्रयासी विप, विकल्पी लक्षण कौन कौन से। इनके बीजों का आकार अलग अलग तरह का होता है, एक गोल होता है और एक झुर्रीदार होता है। बीज का रंग क्या होता है, किसी के पीला होता है, किसी का हरा होता है। फूल का रंग बैंगनी और सफ़ेद होता है। फूल की स्थिति क्या होती है, किसी में किनारे किनारे होती है, किसी में अंत में, यानी कि सबसे ऊपर की तरफ़ में होती है। फलों का आकार भी थोड़ा होता है, कुछ फूली भी होती है, कुछ सुकड़ी भी होती है। फली का रंग दे रखा है हरा, पीला। पौधे की ऊंचाई किसी किसी की लंबी होती है, किसी किसी की बौनी होती है। तो इन सब तरह तरह के जो विकल्प थे पौधे के पास, इसीलिए उन्होंने क्या किया, मटर के पौधे को चुना। यानी वो ये देखना चाहते हैं कि जो मटर के जो पौधे हैं, जब वो अपने बच्चे देंगे, जब उनके आगे जनरेशन पीढ़ी बढ़ेगी तो क्या होता है, उनके बच्चे कैसे दिखेंगे, अगर हम इन दोनों को मिला दें तो क्या होगा, ठीक है। तो इसलिए इन्होंने आनुवांशिकता के आनुवांशिकता के लिए इस पौधे को इस्तेमाल किया। मटर के पौधे में विपरासी लक्षण स्थूल रूप से दिखाई देते हैं, यानी कि हमें बाहर आसानी से हम उन्हें देख सकते हैं। इनका जीवन काल छोटा होता है, यानी कि छोटे होते हैं, छोटे में ये उन्होंने अपने बीज बना दिए और फिर उसे हम दूसरा पौधा इन्हें दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। सामान्यतः स्वपरागण होता है, किंतु कृत्रिम तरीके से भी परपरागण कराया जा सकता है। इसमें पौधे, मटर के पौधे में क्या होता है, स्वपरागण होता है, लेकिन हम इसमें परपरागण भी कर सकते हैं। एक ही पीढ़ी में अनेक बीज बनते हैं, यानी एक ही पीढ़ी होगा उसमें बहुत सारे बीज बन जाएँगे और जब हम बीजों को बोएँगे और जब उसका नया, नई पीढ़ी आएगी तो हम उसे आसानी से देख सकते हैं कि कौन से लक्षण माता पिता से बच्चे में आए या नहीं आए, ठीक है। तो इसीलिए उन्होंने क्या किया, इस पौधे को इस्तेमाल किया। लक्षणों के वंशागति के नियम क्या क्या है, उसमें मेंडल का बहुत बड़ा योगदान है। मानव में लक्षणों के वंशागति का नियम इस बात पर आधारित है कि माता एवं पिता दोनों ही समान मात्रा में अनुवांशिक पदार्थ को संतति शिशु में स्थानांतरित करते हैं। इसका अर्थ यह है कि प्रत्येक लक्षण माता और पिता के डीएनए से प्रभावित हो सकते हैं। मेंडल की थीसिस क्या कहती है कि जो मानव जन है वो माता पिता दोनों ही समान मात्रा में, यानी माता से आधे गुण और पिता से आधे गुण दोनों बच्चे को एक साथ मिलते हैं। इसका मतलब ये है कि माता और पिता जो जो उनके गुण आए हैं वो हमारे डीएनए में आधे आधे होंगे, यानी कि हमारा डीएनए माता का भी होगा पिता का भी होगा। इसका मतलब प्रत्येक लक्षण के लिए विभिन्न संतति, प्रत्येक संतति में दो दो विकल्प होंगे, यानी जो हमारे लक्षण है, यानी कि अगर हमारी आँखों का रंग भूरा है, काला है, किसी का नीला है, तो उनके अंदर क्या आगे दो दो विकल्प होंगे। एक तो या तो वो नीला भी हो सकता है, काला भी हो सकता है, तो यानी कि दो विकल्प, एक माता का भी हो सकता है, एक पिता का भी हो सकता है। यही कहना चाहता है हमारा मेंडल कि उसकी थीसिस ये कहती है कि जब हमें दो गुण दिए गए हैं, दो गुण मिलकर एक गुण बन रहा है ना, कि जो एक क्या होगा, एक प्रभावी है और एक अप्रभावी है।
प्रभावी और अप्रभावी का मतलब क्या? प्रभावी का मतलब होता है जो अपना प्रभाव दिखाता है, यानी कि जो हमारे ऊपर ज़्यादा प्रभाव दिखा रहा है, हमारे डीएनए के ऊपर ज़्यादा प्रभाव दिखा रहा है। और अप्रभावी जो लक्षण हमें नहीं दिखता वो बाद में दूसरी हमारी पीढ़ी दर पीढ़ी वो आगे दिख सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से दो होते हैं। जैसे आप देखिए एग्जाम्पल में कि हमारे माता पिता है, उसमें किसी का एक प्रभाव बहुत ज़्यादा और किसी का एक प्रभाव बहुत कम है। जैसे हम, जैसे मैं हूँ, मेरे ऊपर अब मेरे पापा का ज़्यादा प्रभाव है, इसका मतलब क्या कि पापा का प्रभाव ज़्यादा है, इसका मतलब ये तो नहीं है कि मेरी माता का प्रभाव नहीं है। माता के भी कुछ गुण है मेरे पास, लेकिन वो अभी नहीं दिख रहे, वो आगे जाके पीढ़ी दर पीढ़ी आगे दिख सकते हैं, ठीक है। तो प्रभावी और अप्रभावी दो तरह के गुण होते हैं। तो क्वेश्चन अब देखते हैं। पहला है कि अनुवांशिकता को परिभाषित करना है, तो क्या है इसका आंसर? अनुवांशिकता की परिभाषा, विभिन्न लक्षणों पर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वंशागत होना क्या कहलाता है? अनुवांशिकता कहलाता है। दूसरा क्वेश्चन कहता है कि मेंडल ने किस पौधे का प्रयोग किया? ए चना, बी मटर, मूंगफली या राजमा। तो इसका आंसर क्या है? बी मटर। क्या है आंसर? बी मटर। और फिर आगे कहता है सेकंड, किस पौधे का वैज्ञानिक नाम लिखे? तो वैज्ञानिक नाम आपने देखा था ना, क्या था? पिसम सैटिवम। यहाँ से लिख लीजिए या फिर मैंने लिख रखा है पिसम सैटिवम। इसको इंग्लिश में ही नाम है, इसका हिंदी में नाम नहीं है, इसको इंग्लिश में इसे वैज्ञानिक नाम दिया गया है। तीसरा है मानव समष्टि पाए जाने वाले दो प्रति परिवर्तों का नाम बताइए। यानी कि जो मानव की जो स्पीसीज है, मानव की जो जाति है, उसमें कौन से दो समष्टि का मतलब दो अलग चीजें बताई गई है जो सभी में पाई जाती है ज्यादातर लोगों में, तो वो है स्वतंत्र तथा जुड़े कर्णपाली मानव समष्टि पाए जाने वाले दो प्रतिवर्त है, ठीक है। यानी कान के पट्टे किसी किसी के जुटे हुए होते हैं और किसी किसी के नहीं स्वतंत्र होते हैं। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा क्वेश्चन क्या है? चौथा कारण बताइए क्यों मेंडल ने मटर के पौधे को अपने प्रयोगों के लिए चुना, क्यों चुना आखिर उन्होंने? तो इसका आंसर है, इसका कारण क्या है कि मटर के पौधों में विप्रयासी विकल्पी स्थल स्थूल रूप से दिखाई देता है, यानी कि उनमें क्या बदलाव आएंगे आगे की पीढ़ी में वो हमें आसानी से हम उसे देख सकते हैं। इनका जीवन काल बहुत छोटा होता है, सामान्यतः स्वपरागण होता है, किंतु कृत्रिम रूप से भी हम इनका परपरागण कराया जा सकता है और एक ही पौधे में ये बहुत सारे बीज बनाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया, उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.